हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टो इंग्लिश बिद्रागपसर और जैसा कि मैंने आपसे प्रोमिस किया था, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ काइंट्स अफ नाउन, याणि नाउन के जो प्रकार होते हैं, वो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ आज के इस वीडियो में आपको नाउन के काइंट्स की बारे में बताऊंगा मैं, और उनकी जो हिंदी होती ही, प्रॉपर मीनिंग, और उनकी जो एक्जामपल्स होते हैं, उनकी बारे में मैं आपको खुलकर बताने वाला हूँ तो वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग और आपके लिए वेनिफिशियल होने बाली है, तो जुड़े रहीएगा वीडियो में तक शुरुआत करते हैं, नाउन के फाइब काइंट्स होते हैं, इसते पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि नाउन की जो डेफिनिशन मै एक विड़् नव लेक गरेंजाय मैं तो सहाँगाने, नावेगा क्या अर एक हैं। कय मैं इसे चाहता है। जाती बाचक, proper को कहते हैं, हम व्यक्ती बाचक, व्यक्ती बाचक संग्या बोलेगे इसको, material को बोलते हैं, पदार्थ बाचक या आपको कहीं पर इसको लिखा मिलेगा, द्रिब्व बाचक, अगला है collective को बोलते हैं, समूह बाचक, और जो last है आपका abstract noun उसको बोलते हैं, भा प्रचक यानि आपकी सुं Java identifier ही जातिवाचिक संगिया भ्यक्ति प्रचक संगिया बदार्थ वांच या दिरभ्य वाचिक संगिया और अंतिम है भाव बाचिक तो ये ये हों गए आपके संगिया के प्रकारं अब थोड़े से इनके exemples के बादे में देखते हैं common noun common noun को example होगा boy girl city school यह चार एक्जामपल हो गए एक्जामपल बहुत होंगे आने वाले वीडियो में आपको इनका elaboration भी मिलने वाला है next proper noun boy की जगह में लिख दूँगा यहां पर राजेश girl की जगह रिखता हूं राशी city की जगह में लिखता हूं कानपूर स्कूल की जगह लिखता हूं suppose dps there are many more examples like this material material क्या होता है पदार्थ वाचे संग्या है तो इसमें आपको कुछ भी आ सकता है would be associated material वह सारी चीज ginger subsidies कोई और दोसी चीजव म penalized team material design में आते हैं विद मिलक हो सकता हैं गल्ड को सकता है या सकता है जिकनी में में म इंडलस उत्ती हों सब में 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 आएंगी आपका आयों आइं आयरण ना है इसको this is called iron silver there are many more examples of material on also fourth one is collective collective noun के example में देखी गाइज class army committee और आप एक और example दे सकते हैं यहां पर होता है constellation constellation is the group of stars any arranged group of stars is known as constellation last one is abstract abstract का मदलब भाव बाचक जितने भी भावना होती है यह जिनको हम देख नहीं सकते हैं छूर नहीं सकते हैं सिर्फ feel कर सकते हैं वो हैं भाव बाचक संग्य लाइक love जैसा कि मैं लास्ट वीडियों बताये था आपको love is the best feeling of the world anger love का opposite क्या होगा hated नफरत और आपकी जो बहाद्री होगी उसको भी आप इसी में डाल सकते हैं bravery okay guys so these were the kinds of noun common noun proper noun material noun collective noun and the abstract noun okay these are the five kinds of noun these are the examples so अगर आप चाहे तो इसका एक screenshot भी ले सकते हैं please take the screenshot तो यह हुए आपके kinds of noun next video में मैं इनका elaboration लाने बाला हूँ आपके लिए इसे आपको अभी confusion को common और proper noun में अगर कहीं पर example आ जाते हैं और आपसे यह पूछा जाता है कि which is the common noun which is the proper noun then you are definitely going to be confused यह जो confusion है वो खतम होने वाला अगले वीडियो में तो जोड़े रही है मेरे साथ ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के प्लीज लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें और मिलते नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए stay happy keep smiling and keep learning thanks for watching